हेलो एवरीवन, जैसा कि मैंने थंबनेल में लिखा कितने नंबर का फ़ायदा हुआ सिर्फ जजमेंट के कारण, नॉर्मलाइजेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, वो बाद में होगा, वो जब होगा तब देखा जाएगा, लेकिन इस जजमेंट के कारण ही इन बिरासी अठहत्तर केस वाले से जुड़े लोगों को कुछ मार्क्स का फ़ायदा हुआ है। कितने मार्क्स का फ़ायदा हुआ है वीडियो को पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। पूरा कैलकुलेट करके डेटा जो है, जितने क्वेश्चन कैंसिल हुए हैं उस हिसाब से मैं बोलूँगा कि कितने मार्क्स का फ़ायदा होने जा रहा है। तो कल आ गया था इसका जजमेंट का कॉपी हाई कोर्ट की वेबसाइट पर, वो आज के अखबारों में भी आप लोगों ने देखा होगा कि इसी का रेफरेंस लेके आज के अखबारों में खबर चली है। तो एक बार हम लोग चलेंगे इस पूरे जजमेंट की कॉपी पर, देखेंगे इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है और इस कोर्ट के इस फैसले के कारण कितने नंबर का फ़ायदा होने जा रहा है मैथ वालों को, इस पे भी बात होगी। तो सबसे पहले आप कोर्ट का जो केस नंबर है वो देख पा रहे होंगे। यहाँ पर ज़्यादा मीनिंगफुल बात नहीं है, सभी पेटिशनर्स के नाम हैं। स्क्रॉल करते हैं नीचे की तरफ, जहाँ पर काम की बात रहेगी उसको पढ़ेंगे और उसको एक्सप्लेन भी करेंगे। तो ये दूसरा पैराग्राफ है जहाँ पर कुछ काम की बात है, इसको पढ़ते हैं फिर इस पर बोलते हैं और बीच में ही, इसी वीडियो के बीच में ही जब वो पैराग्राफ आएगा, जब वो हिस्सा आएगा, तो वहाँ पर मार्क्स की भी बात हुई, कितने मार्क्स का फ़ायदा हो सकता है। तो दूसरा पैराग्राफ है, the matter has heard at length on different dates. इस मामले को अलग-अलग तारीख पे सुना गया। On the submission of Mister Abhinav Srivastava, Learned counsel appearing on behalf of petitioner that the questions were out of syllabus in the subject of mathematics. वकील का नाम लिखा हुआ है, उनके, उन्होंने जो कुछ सबमिट किया उस बेसिस पर कोर्ट ने इस पूरे मामले को सुना। This court directed the respondent board to provide copy of the question booklet. Court ने कहा था, ये पहले भी बात हुई थी जब शुरुआत में ही, जब इसका कॉपी मैंने निकाल करके पढ़ा था बोर्ड से, बिल्कुल शुरुआत में, तभी ये बात हुई थी कि बोर्ड ने डायरेक्ट किया है, सॉरी कोर्ट ने डायरेक्ट किया है बोर्ड को कि आप पिटिशनर्स को कॉपी दें सवालों के। अगला लाइन है, the board provided the copy of the question booklet and the petitioner thereafter submitted their objection. Petitioner ने बाद में अपना ऑब्जेक्शन सबमिट किया। अगला पैराग्राफ देखिए, the matter was examined by the expert committee during scrutiny. It transpired that the sub that the standard of the question in the secondary teachers eligibility test 2019 held on 3 dates, 10th, 11th and 14th of September was not the same standard. ठीक है, जो एक्सपर्ट कमेटी थी उसने ये पाया कि 10, 11 और 14 को जो एग्जामिनेशन हुआ वो अलग-अलग स्टैंडर्ड के थे, जो डिफिकल्टी लेवल था उसमें वेरिएशन था, बदलाव था। ये बात पहले ही बहुत बार हो चुकी है, इसमें नया कुछ भी नहीं है। In the examination held on fourteen September questions were below the graduation level, but in the examination held on 10th and 11th, the standard of questions was not only above intermediate level, but almost all the questions were of competitive level. 14 का क्वेश्चन आसान था, 10 11 का जो सवाल था वो स्टैंडर्ड ऊपर भी था और कॉम्पिटिटिव लेवल का सवाल था, even of the graduation on post graduation level का भी सवाल था, स्नातक या उससे भी आगे के सवाल थे।
The respondents have decided to discard these those question detailed in paragraph 7 of the counter affidavit which are which are quoted here in below. अब देखिए, पहले एफिडेविट जमा हुआ, पिटिशनर ने दिया, फिर बोर्ड ने उसका काउंटर एफिडेविट दिया, फिर रिजॉइंडर की बात हुई, तो ये सारा प्रोसेस है, इसको मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया था। अब रिस्पोंडेंट नहीं कहा है कि वो उन सवालों को डिस्कार्ड करेगा। अब देखिए, रिस्पोंडेंट है बिहार बोर्ड या सरकार, तो रिस्पोंडेंट एग्री हुआ है कि पैराग्राफ सेवन में जो काउंटर एफिडेविट में जिन सवालों का जिक्र था उनको वो डिस्कार्ड करेंगे, ख़त्म करेंगे, खारिज करेंगे। अगला देखिए, ये 10 तारीख की बात हो रही है, 10 तारीख, 10 सितंबर, 10 यहाँ पर नवंबर लिख दिया गया है, सॉरी डेट्स में कुछ आगे पीछे है, मिसप्रिंट हुआ है डेट में। खैर 10 तारीख को जो सवाल रिजेक्ट हो रहे हैं उनका देखिए छप्पन, उनसठ, साठ, इकसठ, चौहत्तर। और इसके अलावा एंड the इन सभी सवालों को आईआईटी एंट्रेंस लेवल का बताया गया। छियासठ, छियानवे और सौ ये ग्रेजुएशन ऑनर्स या पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का, बीएससी मैथ या एमएससी मैथ इसको कह लें। ये दस तारीख की बात हुई। ग्यारह तारीख की अगर बात करें तो इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, तिरसठ, यहाँ दस तारीख वाले में आठ सवाल और ग्यारह तारीख वाले में ग्यारह सवाल। अब सवाल ये उठता है कि इन सभी सवालों को ऊपर आपने पढ़ा कि रिस्पोंडेंट ही है जो एग्री कर गया है कि डिस्कार्ड कर देंगे इन सवालों को, तो फ़ायदा कितने नंबर का हो सकता है मैथ वालों को? ये बात मैंने पहले भी जब ये काउंटर एफिडेविट वाली जो कॉपी जो लीक हुई, हालांकि वो पिटिशनर तक ही पहुंचती है पर पता नहीं कहाँ से लीक हुई, पर वो ग्रुप्स में फैली, और तब भी मैंने ये कहा था कि अगर इन सवालों को पॉइंट आउट किया जा रहा है बोर्ड के द्वारा, एक्सपर्ट कमेटी के द्वारा, तो डेफिनेटली ये सवालों पर कोई ना कोई एक्शन तो होगा। और सिर्फ एक ही एक्शन बनता है, वो है कि क्वेश्चन को आप खारिज करें, डिस्कार्ड करें, ख़त्म करें। पर अगर क्वेश्चन को खारिज करते हैं तो फिर इसको बैलेंस कैसे करेंगे, क्योंकि चौदह तारीख वाले का एग्जाम तो 150 नंबर का ही हो रहा है, आपको 10 और 11 वालों को भी 150 पर ही ले जाना है। तो उसके लिए दो तरीका हो सकता है, या तो ये कर सकते हैं नॉर्मलाइजेशन के फार्मूला जो होता है, नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला, फार्मूला काफ़ी मतलब हेर जो मैथ के एक्सपर्ट होते हैं वो हेर फेर करके उसमें सब कुछ एडजस्ट कर लेते हैं, उसमें इस बात को भी एडजस्ट कर लेते हैं कि कितने सवाल डिस्कार्ड हुए हैं। तो या तो नॉर्मलाइजेशन, नॉर्मलाइजेशन के फार्मूला में ही इस चीज़ को एडजस्ट किया जा सकता है, पहला ऑप्शन ये है। और दूसरा ऑप्शन ये है जिसके होने का चांस पूरा पूरा लगता है, वो ये है कि जितने सवाल, जैसे कि आठ सवाल रिजेक्ट हुए हैं दस तारीख में, तो 142 में किसी ने 60 स्कोर किया तो 150 में कितना करता, इस लॉजिक के हिसाब से मार्क्स दे दिया जाए। ऐसा लगता है कि यही वाला होना चाहिए और यही वाला लॉजिक लगता है तो फेयर होगा। नॉर्मलाइजेशन अलग है, वो अलग-अलग शिफ्ट की जो डिफिकल्टी लेवल वेरिएशन है उसको बैलेंस करेगा, लेकिन जो मैंने वैसे कहा कि 142 पर अगर किसी ने पैंसठ स्कोर किया तो 150 पे कितना करता, इस तरीके से किया जा सकता है। और अगर हम उस तरीके से देखें तो कितना मार्क्स बनता है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये देखिए अपने स्क्रीन पर देखिए, ऊपर क्या लिखा हुआ उस पर ध्यान मत दीजिए, जो सिर्फ न्यूमरल्स हैं उस पर ध्यान दीजिए। आठ क्वेश्चन रिजेक्ट हुए जो दस तारीख वाला था, तो एक सौ बयालीस का एग्जाम हो गया। पचास नंबर वाला सेक्शन आसान था, वहाँ पर कोई भी जो तैयारी करने वाला है, पढ़ने वाला है, वो चालीस तक ला सकता है। रही बात सौ की, अगर सौ में मान लें कि सब कुछ बिल्कुल आउट ऑफ कवरेज था, तो वैसी कंडीशन में भी तुक्का मार के भी सौ में बीस नंबर लाया जा सकता है। तो साठ नंबर लाना कोई बड़ी बात नहीं है। मान लें कि दस तारीख की शिफ्ट में कोई कैंडिडेट साठ नंबर लाता है एक सौ बयालीस में, तो पर क्वेश्चन उसने स्कोर किया पॉइंट फोर टू, दशमलव चार दो, तो आठ क्वेश्चन का उसको मार्क्स मिलेगा, क्योंकि आठ क्वेश्चन रिजेक्ट हुआ है, तो आठ को अगर मल्टीप्लाई करेंगे फोर टू से तीन पॉइंट अड़तीस नंबर मिल रहा है दस तारीख वालों को। इसी तरह से इसी लॉजिक से अगर हम ग्यारह तारीख की बात करें तो वहाँ पर चार पॉइंट चौहत्तर नंबर मिल रहा है। मतलब एक में तकरीबन साढ़े तीन नंबर और एक में तकरीबन पाँच नंबर का फायदा होने जा रहा है सिर्फ इस कोर्ट केस के जजमेंट के कारण। नॉर्मलाइजेशन में क्या होगा वो बाद की बात है, वो तो जिनको बोर्ड ने आउटसोर्स किया है, जिस भी प्राइवेट कंपनी को इन लोगों ने काम दिया है, वो सारा डेटा को मैनिपुलेट करने का, उस पर सारा जो डेटा को प्रोसेस करने का, वो बाद में देखेंगे। पर अभी सिर्फ इस कोर्ट केस के जजमेंट के कारण, सवालों के रिजेक्ट होने, डिस्कार्ड होने के कारण एक शिफ्ट में साढ़े तीन में साढ़े तीन मार्क्स और दूसरे में तकरीबन पाँच पौने पाँच आसपास नंबर का आपको फ़ायदा होने जा रहा है। तो ये तो हो गई फ़ायदे की बात। अब हम लोग चलते हैं फिर से कोर्ट के जजमेंट की कॉपी पर और जो बचा खुचा है उसको पढ़ते हैं। And in connection with the re examination, यहाँ पर देखिए बात की गई चौदह तारीख वाला जो एग्जाम है उसको कोई कॉम्पेंसेशन नहीं है। उसके बारे में एक बात भी लिखा गया है कि expert committee had opined that question asked therein were below graduation standard. उनका ओपिनियन साफ है एक्सपर्ट कमेटी का कि जो चौदह तारीख को जो सवाल पूछा गया वो बिलो ग्रेजुएशन लेवल था। थोड़ा और नीचे स्क्रॉल करते हैं तो court find substance that in the competitive examination there should be one and the same standard in the examination when examination are held on different dates so that one may not adversely face consequences. वो कोर्ट कह रहा है कि बोर्ड इस तरह से मैनेज करे कि एक ही तरह के सवाल आए अलग-अलग डेट पर, अगर मल्टीपल डेट्स पर एग्जाम हो, हो रहे हैं, ताकि कोई इसका कुछ गलत प्रभाव ना पड़े, एडवर्स इफेक्ट ना पड़े किसी और पे। Those who appeared in the examination held on 14th September had the advantage in the competitive examination as questions were almost matriculation level, but in absence of the pleading to the effect, चौदह तारीख वालों को एडवांटेज मिला, इसमें कोई शक नहीं है, और कोर्ट भी इस बात को रिकग्नाइज कर रहा है कि चौदह तारीख वाले को फायदा हुआ है।
The court is not inclined to interface with the result of examination. देखिए ये वाला लाइन बड़ा इंपॉर्टेंट है। एक और बहुत पते की बात है कि अभी एक दो दिन पहले इसका रिजल्ट आया है सीजीएल का। वहाँ पर एक खेल क्या हुआ है कि कई सारे कैंडिडेट कुछ शिफ्ट में जो पूरा स्कोर कर रहे थे, वहाँ पर भी इसी तरह का दो तीन शिफ्ट लगा था, और जो पूरा स्कोर कर रहे थे मतलब 200 में 190, 195, उनका नहीं हुआ है, लेकिन और किसी शिफ्ट में जो 150, 140 वाले स्कोर कर रहे थे उनका हो गया है। तो कहने का मतलब उन लोगों ने नॉर्मलाइज किया है, बहुत सारे लोग जिनका अच्छा स्कोर था उसको घटा दिया है और कम स्कोर वाले को ठीक ठाक बढ़ा दिया है। तो नॉर्मलाइजेशन अभी बाकी है, अभी असली खेल आना बाकी है, अभी क्या उलटफेर होगा किसी को कुछ नहीं पता। आगे देखते हैं, यहाँ पर पॉलिसी बनाने की बात कही जा रही है, जो कि आज के अखबारों में भी कहा गया है कि बोर्ड एक फॉर्मुलेट करे, एक फॉर्मूला बनाए, एक पॉलिसी बनाए और उसको इम्प्लीमेंट करे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए, ताकि इस तरह का जो किसी को एडवांटेज मिलता है वो फ़ायदा ना मिले। फाइनल पैराग्राफ पढ़ते हैं और वीडियो को ख़त्म करते हैं। लास्ट वाले पैराग्राफ में देखिए बोर्ड ने क्या कहा। मैंने पहले भी कहा था कि असली कंटेंट होता लास्ट में। Though the writ petition failed but this writ petition is eye opener. हालांकि ये रिट पिटीशन फेल हो गया, लेकिन ये आई ओपनर, आंखें खोलने वाला है बिहार बोर्ड के लिए। The court hope and trust that henceforth while holding examination on different dates, the board will adhere to the mechanism of moderation so that no person shall suffer prejudice on account of different standard of question set out for examination held on different date. Court भी इस टाइप इस चीज़ को रिकग्नाइज कर रहा है कि गलती हुई है और ये होप है और ट्रस्ट भी, ये दोनों वर्ड यूज़ किया गया है, उम्मीद है और भरोसा भी है कि कोई ऐसा फ-, देखिए, देखिए मैकेनिज्म ऑफ मॉडरेशन, यहाँ पर ये वाला लाइन देखिए, मैकेनिज्म ऑफ मॉडरेशन, कोई मॉडरेट करे तो जो मॉडरेट होगा वो नॉर्मलाइज की तरफ बात हो रही है। इस पूरे डॉक्यूमेंट में एक बहुत अजीब बात है कि नॉर्मलाइजेशन पर खुल के कहीं पर कोई क्लियर बात नहीं हुई है, ताकि बोर्ड कोर्ट को असल में ये डायरेक्ट करना चाहिए था बोर्ड को कि आप नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला शो कराइए, ये मांगा जाना चाहिए था जिरह के दौरान, और नॉर्मलाइज ठीक से कीजिए ताकि जो लोग रह गए पीछे उनको भी बैलेंस हो जाए, उनका भी मामला जो है वो बैलेंस पर चले। खैर यहाँ पर एक मैकेनिज्म की बात की जा रही है, का वही सारी बातें हैं कि बोर्ड, अ, अपना जो एग्जामिनेशन का सिस्टम है उसको दुरुस्त करे। डेफिनेटली लापरवाही हुई है, आई ओपनर है केस, ये सब बातें हुई हैं, वही सारी फिलॉसफी, लेकिन the board shall religiously follow this guideline in all its future examination. अब बोर्ड ऐसे बिहार बोर्ड ज़्यादा एग्जामिनेशन नहीं लेता है आमतौर पर, कम, बस यही वाला एग्जामिनेशन होता है जो टीचर वाला, बस यही एग्ज़ाम है इसका। पर यह कहा जा रहा है कि रिलीजियस, रिलीजियसली फॉलो करे इस गाइडलाइन को कि सभी एग्जामिनेशन, फ्यूचर एग्जामिनेशन में वो क्वेश्चन का लेवल जो है वो ज़्यादा वेरी नहीं करेगा, वो एक जैसा रखेगा, कोई प्रॉपर मैकेनिज्म हो, कोई पॉलिसी हो इस बात को। बस यहाँ पर केस को डिस्पोज होने की बात हो गई लास्ट में।
तो कुल मिलाकर के इस केस, अब यहाँ पर सवाल उठता है इससे फ़र्क क्या पड़ा। देखिए, इससे बोर्ड को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस तरह के केसेस पता नहीं कितने हो गए और कितने आए कितने गए, और इस तरह की जो हल्की सी सॉफ्ट फटकार जो यहाँ पर पड़ी है बोर्ड को, इससे बोर्ड को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये सब आदत हो गया, जितने भी सरकारी डिपार्टमेंट है सबको ये सब सुनने का आदत हो गया, इससे कोई फ़र्क नहीं होता, कोई प्रॉपर पॉलिसी नहीं बनने जा रहा है, कोई सिस्टम नहीं बनने जा रहा है, क्योंकि ऐसे ही सब कुछ चल रहा है सालों से और शायद ऐसा ही चलता भी रहेगा। तो इस अगर बोर्ड कोई क्लियर फैसला देता है, जैसे कि आप शो कराइए नॉर्मलाइजेशन फार्मूला, है ना, आप एक कमेटी गठित कीजिए और उस कमेटी को बोलिए कि कैसे वो फॉर्मुलेट होगा, बिहार में जितने भी सरकार सरकारी जॉब के एग्जाम होते हैं उसको आप कैसे बैलेंस करेंगे, कोई एक है ना रोड मैप बनाइए ऐसा। तो वैसा कुछ हुआ नहीं, ना कोई कमेटी बनी, ना कोई क्लियर जजमेंट है, बस हल्की सी फटकार है बोर्ड को कि आप एक प्रॉपर मैकेनिज्म बनाइए, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। नॉर्मलाइजेशन पर बात नहीं हुआ, ये थोड़ा अजीब है। हालांकि नॉर्मलाइजेशन से मिलती जुलती बातें हुई हैं कि बैलेंस किया जाए, एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार किया जाए जिससे मॉडरेट हो सारा मामला, कोई ऊपर या नीचे ना हो, सब कुछ बीच में रहे, मॉडरेट हो। तो ये सारी बातें थीं। अभी मैंने इस वीडियो में आपको बताया कि 10 और 11 वालों को कितना फ़ायदा हो सकता है, वो सारी बातें हो गई। अब केट कोर्ट केस जो तो ये था ये ख़त्म हो गया। आगे अब और एक केस बचा हुआ है जो कि एक हर्डल है आगे एस टी ई टी का रिजल्ट निकलने में, आगे उस पर भी नज़र बना के रखेंगे। और जो मैथ वाले लोग हैं वो अब बस नॉर्मलाइजेशन से ही होप कर सकते हैं, क्योंकि और ज़्यादा कुछ बचा नहीं है इस पूरे मामले में। तो अभी के लिए इतना ही, thank you.